संत रविदास 15वीं शताब्दी के सबसे प्रसिद्ध एवं प्रमुख संतों में से एक थे। रविदास जी एक महान संत और समाज सुधारक के साथ साथ ईश्वर के अनुयायी, दर्शन शास्त्री और एक महान कवि थे। संत रविदास जी रैदास के नाम से भी जाने जाते हैं। निर्गुण सम्प्रदाय के प्रसिद्ध संत रविदास जी ने अपनी स्वरचना के माध्यम से अपने अनुयायियों और समाज के लोगों को सामाजिक और आध्यात्मिक संदेश दिया। लोग उन्हें मसीहा मानते थे। भक्तिकालीन संत व कवि रविदास का जीवन व उनकी शिक्षाएँ अत्यंत प्रेरक है। वे महान आध्यात्मिक समाज सुधारक थे। उन्होंने कहा, मनोवांक्षित जन्म किसी के वश की बात नहीं, जन्म ईश्वर के हाथ में है। सभी ईश्वर की संतान है, अतः जन्म के आधार पर भेदभाव करना ईश्वर की व्यवस्था को नकारने जैसा है। वे कहते हैं, रैदास जन्म के कारणों होत न कोई नीच, नर को नीच करी डारी, ओछे कर्मन की कीच। उन्होंने घृणा का प्रतिकार घृणा से नहीं बल्कि प्रेम से किया। हिंसा का हिंसा से नहीं बल्कि अहिंसा और सद्भावना से किया। इसलिए वे प्रत्येक व्यक्ति के प्रेरणा स्रोत बने। उन्होंने निर्भीकता से अपनी बात कही, समाज को नई राह दिखाई और कुरीतियों को दूर करने के लिए सच और साहस को आधार। संत रविदास को वेदों पर अटूट विश्वास था। वे सभी को वेद पढ़ने का उपदेश देते। संत रविदास जयंती हिंदू कैलेंडर के अनुसार माघ महीने की पूर्णिमा को मनाई जाती है। संत रविदास जी का जन्म वाराणसी के पास एक गांव में हुआ। माना जाता है कि उनका जन्म लगभग 1450 में हुआ था। उनकी माता का नाम श्रीमती कलसा देवी और पिता का नाम श्री संतोख दास जी था। संत रविदास बचपन से ही बुद्धिमान, बहादुर, होनहार और भगवान के प्रति चाह रखने वाले थे। रविदास जी ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा अपने गुरु पंडित शारदानंद की पाठशाला से शुरू की थी। संत रविदास जयंती पर उनके अनुयायी पवित्र नदियों में स्नान करते हैं। उसके बाद अपने गुरु के जीवन से जुड़ी महान घटनाओं को याद कर उनसे प्रेरणा लेते हैं। संत रविदास के जीवन के कई ऐसे प्रसंग हैं जिनसे हम सुखी जीवन के सूत्र सीख सकते हैं। ये दिन उनकी अनुयायियों के लिए वार्षिक उत्सव की तरह होता है। उनके जन्म स्थानों पर लाखों भक्त पहुंचते हैं और वहां बड़ा कार्यक्रम होता है, जहां संत रविदास जी के दोहे गाए जाते हैं और भजन कीर्तन भी होता है।
एक कथा के अनुसार रविदास जी अपने साथी के साथ खेल रहे थे। एक दिन खेलने के बाद अगले दिन वो साथी नहीं आया तो रविदास जी उसे ढूँढने चले गए, लेकिन उन्हें पता चला कि उसकी मृत्यु हो गई। यह देखकर रविदास जी बहुत दुखी होते हैं और अपने मित्र को बोलते हैं कि उठो, ये समय सोने का नहीं, मेरे साथ खेलो। इतना सुनकर उनका मृत साथी खड़ा हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि संत रविदास जी को बचपन से ही अलौकिक शक्तियां प्राप्त थी, लेकिन जैसे जैसे समय निकलता गया उन्होंने अपनी शक्ति भगवान राम और कृष्ण के भक्ति में लगाई। इस तरह धीरे धीरे लोगों का भला करते हुए वो संत बन गए। पंचगंगा घाट के प्रसिद्ध संत स्वामी रामानंद का शिष्य बनने की इच्छा भक्त रैदास के मन में जागी तो स्वामी रामानंद ने इसे तुरंत स्वीकार कर लिया। भक्त रैदास ने कहा, हम चमार हैं। तो स्वामी रामानंद ने कहा, प्रभु के यहाँ कोई छोटा बड़ा नहीं होता। स्वामी रामानंद ने रैदास को प्रभु राम के भक्ति करने तथा भजन लिखने का आग्रह किया। भक्ति भाव से पद लिखना, भक्तों के मध्य गाना, किंतु जूते बनाने का अपना व्यवसाय भी करते रहना, यही उनकी दिनचर्या हो गई। भक्त रैदास कहते हैं कि सभी का प्रभु एक है, तो यह जाति भेद जन्म से क्यों आ गया? यह मिथ्या है। जाति एक जामे कहीं चिन्हा, देह अवयय कोई नहीं भिन्ना। कर्म प्रधान ऋषि मुनि गावे, यथा कर्म फल तसही पावे। जीव कये जाति वरन कुल नाही, जाति भेद है जग मूर्खाई। नीति स्मृति शास्त्र सब गावे, जाति भेद सठ मुड़ बतावे। अर्थात जीव की कोई जाति नहीं होती, न वर्ण न कुल। ऋषि मुनियों ने वर्ण को कर्म प्रधान बताया है। हमारे शास्त्र भी यही कहते हैं। जाति भेद की बात मूढ़ और सठ करते हैं। वास्तव में सबकी जाति एक ही है। संत रविदास कहते हैं, संतों के मन में तो सभी के हित की बात ही रहती है। वे सभी के अंदर एक ही ईश्वर के दर्शन करते हैं तथा जाति पाति का विचार नहीं करते। संतन के मन होत है सबके हित की बात, घट घट देखे अलख को पूछे जात न पात। संत रैदास ने जातिगत भेदभाव की व्यवस्था को अपनी वाणियों में ही सहज ढंग से व्यक्त किया और लोगों को समझाया कि जन्मना कोई श्रेष्ठ या नीच नहीं होता।
ओछे कर्म ही व्यक्ति को नीच बनाते हैं। रविदास जन्म के करने होत न कोई नीच, नर को नीच करी डारी है, ओछे कर्म की कीच। उनके विचार से जन्मना कोई ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र नहीं है। ऊँची जाति का व्यक्ति वही है जिसके कर्म अच्छे हैं। ब्राह्मण, खत्री, वैश्य, शूद्र रविदास जन्म ते नाही, जो चाही सुबरन को पावड़ कर्मन माही। भक्त रैदास का भक्ति भाव देखकर काशी नरेश उनके शिष्य बन गए। चित्तौड़ के महाराणा उदय सिंह की पत्नी झाली रानी संत रैदास की शिष्या हो गई। कुछ इतिहासकार उस झाली रानी को राणा कुंभा की माँ तथा कोई उसको राणा संगा की धर्मपत्नी समझते हैं। संत नाभादास ने भक्तमाल में इनका वर्णन किया है। बस्तर चितौर माझ नारी एक झाली नाम, नाम बिन काम खाली आनी शिष्य भई है। देश भर में प्रतिष्ठा प्राप्त ऐश्वर्य शक्ति संपन्न चित्तौड़गढ़ की कुलवधु मीरा ने भी भक्त रैदास को ही अपना गुरु स्वीकार किया। कृष्ण भक्ति में आकंठ डूबी मीरा अनेक प्रकार का विरोध सहन करती हुई भक्त रैदास की शरण में आ गई। उन्हीं से मीरा ने आशीर्वाद पाया और भक्ति में लीन हो गई। मीरा और भक्त रैदास का मिलन सगुण और निर्गुण भक्ति धाराओं का मिलन तो है ही, साथ ही साथ जातिगत आधार पर भेद मानने वालों को एक सुंदर अनुकरणीय सीख भी है। संत रैदास को मुसलमान बनाने से उनको लाखों भक्त भी मुसलमान बन जाएँगे, ऐसा सोचकर धर्म परिवर्तन के लिए उन पर अनेक प्रकार का दबाव आया, किंतु संत रैदास की श्रद्धा और निष्ठा को हम अटूट पाते हैं। सदना पीर इनको मुसलमान बनाने आया था, किंतु इनकी ईश्वर भक्ति और आध्यात्मिक साधना से प्रभावित होकर सदना पीर हिंदू होकर रामदास नाम से उनका शिष्य बन गया। एक ओर तो वे जातिगत भेद, ढोंग, कर्मकांड आदि के विरोध में संघर्ष करते हैं, किंतु वैदिक धर्म के दार्शनिक पक्ष में अपनी पूर्ण आस्था बराबर रखते हैं। सिकंदर लोदी उनको मुसलमान बनाने के लिए प्रलोभन तथा दबाव दोनों की नीति अपनाता है। लोगों को उनके पास भेजता है, किंतु उनका उत्तर सीधा सपाट है। वे बार बार हिंदू धर्म में अपनी श्रद्धा, निष्ठा तथा आस्था व्यक्त करते हैं। उनकी दृष्टि तथा सोच स्पष्ट है। वेद वाक्य उत्तम धर्म निर्मल वाका ज्ञान, यह सच्चा मत छोड़कर मैं को पहूँ कुरान। श्रुति शास्त्र स्मृति गाई, प्राण जाय पर धर्म न जाई। कुरान बहिसत न चाहिए मुझको हूर हजार, वेद धर्म त्याग नहीं जो गल चले कटार। वेद धर्म है पूर्ण धर्मा, करी कल्याण मिटावे भरमा। सत्य सनातन वेद है, ज्ञान धर्म मर्याद। जो न जाने वेद को, वृथा करे बकवाद। धर्म परिवर्तन से इनकार करने पर सिकंदर लोदी ने संत रैदास को कठोर दंड देने की धमकी दी तो उन्होंने निर्भीकता के साथ उत्तर दिया, मैं नहीं दब्बू बाल गंवारा, गंग त्याग गहूं ताल किनारा। प्राण तजू पर धर्म न देऊं, तुमसे साह सत्य कह देऊं। चोटी शिखा कबहू नहीं त्यागे, वस्त्र समेत देह भल त्याग। कंठ कृपाण करे प्रहारा, चाहे डुबाओ सिंधु मंझारा। मुस्लिम आतंक के उस कठिन काल में भी संत रैदास ने सच्ची भक्ति की निर्मल गंगा प्रवाहित कर दी। उन्होंने सैकड़ों भक्ति पदों की रचना की और उन पदों को भाव विभोर होकर वे गाते थे।